देखो determinants of elastic of demand, पहला अवेलेबिलिटी ऑफ सब्सटीट्यूट। सब्सटीट्यूट्स मतलब उसके जैसा कोई दूसरा प्रोडक्ट, जैसे आपने अभी डिस्कस किया था कि पेप्सी और कोका कोला वगैरह, अगर किसी एक का भी प्राइस में थोड़ा सा भी कम आ जाएगा तो दूसरे की उसकी जो डिमांड होती है वो क्या हो जाती है, सडनली इंक्रीज हो जाती है। तो उसमें वो कौन, क्या, कौन से वाले पैरामीटर पे बैठेगा, ये वाले देखो परफेक्टली इलास्टिक पे, little change in price cause an infinite change in demand. Next देखो क्या लिखा है, proportion of income spent on commodity. Elasticity of demand पे कौन सा एक डिटर्मिनेंट काम करता है, देखो इनकम प्रोपोर्शन, कि लोग अपनी इनकम का कितना परसेंट स्पेंड करना चाहते हैं, उनका बजट रहता है, उसके अकॉर्डिंग वो लोग क्या करते हैं, उस पर एक्सपेंस करते हैं। तो लोग अपनी इनकम का कितना परसेंट स्पेंड करना चाहते हैं, ये भी बहुत एक मैटर करता है। नेक्स्ट देखो इसमें डिफरेंट यूज होते हैं कमोडिटी के, डिफरेंट यूज होते हैं। कोई इसको किसी के लिए सपोज अगर आप लोग मार्केट में ही जाएं, जैसे कार असेंबलिंग वगैरह होती है ना, कार, कार समझ रहे हो आप लोग मैं क्या बोल रही हूँ, मोटर कार्स वगैरह जो होती हैं, जो बड़ी बड़ी हाईटेक कंपनीज होती हैं, जैसे उसके सीट्स वगैरह होते हैं ना, वो कंपनीज क्या करती हैं, कभी-कभी असेंबल करवाती हैं, दूसरों से लेती हैं और अपने उसमें फिट करती हैं।
Yes ma'am.
तो जो उसके सीट वगैरह बनाते हैं वो उसके लिए फिनिश्ड प्रोडक्ट है, लेकिन जो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है अगर वो कार असेंबल कर रही है तो वो तो उसके लिए क्या हो जाएगा, रॉ मटेरियल हो जाएगा, होगा कि नहीं?
Yes ma'am.
एक के लिए जो फिनिश्ड प्रोडक्ट बन के रेडी हो रहा है बिकने के लिए, वो दूसरे के लिए रॉ मटेरियल बन जाता है। तो डिफरेंट यूजेस होते हैं कमोडिटी के, है ना। तो ये सारी चीजें भी इफेक्ट करती हैं डिमांड पे। नेक्स्ट देखो, habit of consumer, most important. Consumer की हैबिट के अकॉर्डिंग किसी चीज, किसी पर्सन के लिए वो नीड है तो वो उसके लिए जरूरत की चीज है, तो वो उसके लिए क्या हो जाएगा, परफेक्टली इनइलास्टिक। परफेक्टली इनइलास्टिक देखो यहाँ पे ये वाला फर्स्ट जीरो, प्राइस में कितना भी चेंज है डिमांड में चेंज नहीं होगा। अगर उसकी हैबिट में है पर्सन की कि उसको वो चीज चाहिए ही चाहिए, तो उस समय उसके लिए इलास्टिसिटी डिमांड क्या हो जाती है, परफेक्टली इनइलास्टिक। प्राइस कुछ भी हो, उसको तो लेना ही पड़ेगा, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि दूसरे के लिए भी वही उतनी नीड की चीज हो। तो ये हैबिट पे भी डिपेंड करता है। और कभी भी जो परफेक्टली इलास्टिक या इनइलास्टिक है वो एक पर्सन की इनकम के ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे ये वाला लिखा था ना, proportion of income spent on commodity. Next देखो, नेचर ऑफ कमोडिटी। कमोडिटी का नेचर क्या है, नेचर समझ रहे हो, पेरिशेबल है कि नहीं है, मतलब ज्यादा टाइम तक उस प्रोडक्ट को रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं, या तुरंत यूज करने वाला प्रोडक्ट तो नहीं है। आ रहा है समझ में? जैसे अगर आप लोग मेडिसिन वगैरह लेते हैं ना, तो उसकी एक्सपायरी डेट होती है, लेकिन कुछ कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो अपन को तुरंत लेनी पड़ती हैं, या खाने पीने का कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो अपन को तुरंत ही यूज करना पड़ता है। जैसे अगर आप लोग ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करते हैं तो आप उसको तुरंत ही कंज्यूम करेंगे, लेकिन जब अपन रॉ मटेरियल या सब्जियां लेते हैं, वेजिटेबल्स, तो आप उसको स्टोर करके रख सकते हो फ्रीज में। तो कमोडिटी के नेचर के ऊपर भी डिपेंड करता है और हमारी उस समय नीड क्या है उस पर भी डिपेंड करेगा। नेक्स्ट देखो, पोस्टपोनमेंट ऑफ द यूज। क्या वो ऐसा प्रोडक्ट है कि अपन उसका कंजम्पशन को पोस्टपोन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? कंजम्पशन पोस्टपोन समझ रहे हो, खरीदना, यहाँ पे मैं खरीदने की बात कर रही हूँ। सपोज अभी मार्केट में उस प्रोडक्ट का प्राइस राइज है, हाई है, तो आप वेट कर सकते हैं उस प्रोडक्ट के प्राइस के कम होने का। या फिर मार्केट में जो होर्डिंग्स वगैरह होते हैं, जो शॉपकीपर्स होते हैं, वो लोग प्रोडक्ट्स को बचा के रखते हैं कि उनको पता है, जैसे ओनियंस इस टाइम पे बहुत कॉस्टली मिलता है तो कुछ घर में ऑलरेडी स्टोर करके रखा जाता है, या कुछ लोग लेते ही नहीं है कि बाद में ही लेंगे इसको जब प्राइस कम होगा, तो पोस्टपोनमेंट ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है। आ रहा है समझ में,
यस मैम.
है ना? किसी को डाउट है तो पूछो, किसी को भी। क्या लिखा है बताओ हेडिंग में? Importance to a monopolist. Monopolist कौन होता है?
मैम जिसके पास किसी प्रोडक्ट या किसी चीज का मोनोपोली होता है।
सिंगल राइट, सिंगल यूजर, है ना। जैसे मार्केट में ही आजकल टेली कंपनीज या टेलीफोनिक कंपनीज में तो देखो बहुत सारे हैं अपने पास, जैसे एयरटेल है, वोडाफोन है, जियो है, जियो, आइडिया, एयरटेल, है ना।
यस मैम.
तो ये चार पांच हो जाते हैं तो उसको ओलिगोपोली बोलते हैं। याद रखना वर्ड्स जो बता रही हूँ, जिसमें चार पांच है वो ओलिगोपोली। मोनोपोलिस्ट मतलब सिंगल। या आजकल अगर देखा जाए जैसे मोबाइल में जियो की मोनोपोली चल रही है कि नहीं चल रही है, कंपैरेटिवली अगर दूसरों के साथ देखो तो जियो की मोनोपोली चल रही है कि नहीं। तो वो लोग क्या करते हैं, स्टार्टिंग में प्राइस कम करते हैं, फिर धीरे धीरे प्राइस बढ़ा देते हैं। प्राइस जब वो लोग कम करते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, अपन को उसकी हैबिट बना देते हैं, फिर अपन उसके बिना कहीं मूव नहीं कर पाते जब वो लोग प्राइस राइज करते हैं। तो, तो इम्पोर्टेंस देख रहे हो मोनोपोलिस्ट के लिए।
बताओ, आ रहा है समझ में? आगे इसमें देखो, जैसे अपना रेलवे वगैरह है, उसमें मोनोपोली चलती है।
Yes ma'am.
रेलवे तो अपना सिर्फ़ गवर्नमेंट के अंदर ही है। प्रॉब्लम क्या है देखो उसमें? रेलवे तो पब्लिक अंडरटेकिंग है तो उसका प्राइस कम रहता है, लेकिन जब प्राइवेट प्लेयर्स की बात करेंगे अपन तो प्राइवेट प्लेयर्स में जो मोनोपोली होती है, वो लोग प्राइस के साथ बहुत प्ले करते हैं। ये अपन टॉपिक जब पढ़ेंगे ना market features monopoly oligopoly elasticity of demand के बाद, तब आपको समझ में आएगा तब। फिनेंस मिनिस्टर देखो, उसके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। Price RBI finance minister India का इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है बताओ? बताओ। अगर लड़कियों को फिनेंस मिनिस्टर का नाम नहीं पता तो बहुत गलत बात है।
मैम निर्मला सीतारमन।
हाँ प्रशांत, निर्मला सीतारमन, क्या है? वुमेन वुमेन फाइनेंस मिनिस्टर समझ में आ रही है बात? इंडिया की इकोनॉमी को कंट्रोल करने वाली फाइनेंस मिनिस्टर इकोनॉमी को रेगुलेट करने वाली, मार्केट में पैसा कम होता है तो पैसे कब डालने हैं, कब निकालने हैं? आ रही है बात समझ में? नेक्स्ट देखो तो उनके लिए तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही कि रहेगा? रहेगा कि नहीं बताओ? प्राइस को मैनिपुलेट करना, बताओ। वो अपनी पॉलिसी देखो, जब किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है या उनको लगता है कि कोई चीज गलत हो रही है कंज्यूमर्स के साथ मार्केट में, तो या तो वो बैन लगा देती है या तो रेस्ट्रिक्शंस लगा देती हैं कि लोगों के साथ गलत नहीं हो।
Yes ma'am.
तो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ़ डिमांड वो देखती हैं एसेंशियल कमोडिटी की गुड्स हैं कि क्या है, तो फिर वो उसके अकॉर्डिंग उस पर सब्सिडी प्रोवाइड करवाती है अपने को गवर्नमेंट। नेक्स्ट देखो, useful in factor pricing. Factor क्या होता है बताओ? फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ़ डिस्ट्रीब्यूशन याद आ रहा है? लैंड का प्राइस क्या होता है? लैंड की इनकम क्या है? रेंट। वैसे ही लेबर की इनकम क्या है बताओ बेटा? वेजेस।
Ji.
प्रॉफिट किसका इनकम है? कैपिटल का।
Press.
इंटरेस्ट, कैपिटल का क्या है? इंटरेस्ट, है ना? और एक बिजनेसमैन कैपिटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के लिए इनकम क्या है उसका? प्रॉफिट। तो फैक्टर्स प्राइसिंग में भी यूजफुल है ये। नेक्स्ट देखो, इंटरनेशनल ट्रेड में, इंटरनेशनल ट्रेड में अगर अपना कोई प्रोडक्ट यहाँ पे इंडिया मार्केट में कंपैरेटिवली अदर कंट्री से कम प्राइस में है, तो अपन वहाँ जाके सेल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं उस प्रोडक्ट को? ठीक। और दूसरा पावर्टी, इसको मैं कल एक्सप्लेन करूँगी क्योंकि टाइम अब कम हो गया है इसमें, ठीक है? लेस देन वन मिनट है, अपन कल कंटिन्यू करते हैं अब।